यूपी से हैं मोहित स्वागत है आपका जी जी क्या किने मोंताजी के घुटिनों में दर्द होता है कि तने वक्ति जै जी अभी से हां कम सब्सक्राइब करें एक महीने से अधिक है वम्र की ऑपिर ओमर है कम सब्सक्राइब पेंटालिस साल और एक ही गुट में में दर्द होता है पीटा काफी दिन से होगा वैसे आप पूशा नहीं ऐसी अपनी तरफ से कह रहे हैं एक महीने में कोई फोन भी नहीं करता काफी बुराना दर्द हो तो वैसे तो करना चाहिए जल्दी लेकिन पता नहीं मुझे क्यों ल हो उनके प्रियोग के लिए अपनी जुर्द उस पर पूरी किया के रहें इससे भी बहुत फाइदा रहता है और कभी कभी तो हम बगएर दवा की ठीक हो जाते हैं अगर किसी को बहुत पुराना दर्द है किसी सूरत नहीं जाता तो देखिए मैं अकसर बताता हूं एक आता है गौन सिया काला गौन इसे कहते हैं अच्छा ये असली ले नकली बहुत देने लगे लोग बड़ी परिशानी है और ये सस्ता इलाज है एक दिन में पंदर सोला रुपे खर्च होते हैं ये कड़वा होता है और काला गौन भी इसे कहते हैं लेगिन इसके बदले में हुब है नाश्ते के बाद आधा गिराम शाम को आप ममी को दे दे और पांच-साथ दिन के बाद फाइदा शुरूप करता है थोड़ा सबर करें सयम रखें और ये सो गिराम भी असली मिल गया तो आपकी ममी को फाइदा होना मुमकिन है पतैपूर से है राम स्वागत है तो उसको किस तरह खाना है उसमें तो परहेज बहुत दिया है और हम तो अंदा मिट मचली खाने वाले हैं नहीं ठीक जी आप परहेज सिर्फ इतना करें कि खटी चीजे न खाएं खटी और ठंडी चीजे और माजून आरकेर आपके पास है तो एक चमश सुबह निहार में गरम पानी से लिया करें और बहुत ज़्यादा परिशानी है तो रात को सोते वक्त भी ले सकते हैं इतना परहेज आप तो उससे कोई फार्क ने पड़ता आप वही अपनी डाल सब्जी खाएं जो भी आपको पसंद है और सबर करें यह इलाज चार-पाच महीने अगर करते हैं तो आपको फायदा भूंप की लिए जी मिसेस सपना है दिल्ली से स्वागत हैं आपका हालो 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 जी सपना जी बताइए सवाल कर लिजे मैं आपका प्रोगाम अब भी देख रही हूं ऐसा है मैंनम की मैंने ना आपकोन किया था आपके या तो मेरे गुत्दों में भी जाब दर साइर भी है ब्लड पेशल है हां और अब देको नहीं प्रिका मंगवाया था अब दर से नहीं प्रिका में आपके पास टी केर आया है ना आपके पास टी केर आया है ना आदी ठी केर एक सुबा ले कैपसूल नाच्टे के बाद एक शाम को और वो सिर्का भी ले आप थोड़ा सहीम रखें पास साथ दिन के बाद फाइदा आपको शुरू होता है और दो तीर महीने अगर आप लेते हैं तो आपको फाइदा होना मुम्किन है जी तो सपना जी आपके पास सारे रौ माटीरियल कैपसूल पहुंच चुके हैं युनानी के तो आप न सबर रखे इनका इस्तमाल जरूर कीजेगा जल्दबाजी मत दिखाईएगा दर्श को जब आप लोग कोई भी दवाई का सेवन करते हैं कोई भी नुसका आप अपना है अब आप लोगों की बारी है आप लोग भी सेहत मंद हो सकते हैं तो थोड़ा सा इंतजार करके हर एक नुसके को फॉलो कर लिजिए लिख नहीं पाते हैं समझ में कुछ नहीं आ पाता है कि नुसका कैसे बनाना है फिर से अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो आप या सश्रीयकाल, बताए ये मयरा कैसो नहीं मिरी माता जी है इस नौइत तक अनकी बीमारी पहुंची मैंना इस फिस न्यायत तक उनकी बीमारी पहुंचिए, इसकी अका वह ले लीजे वाटसब नंबर उस पर रिपोर्ट भेज भीजे हम आपकी कुछ ना कुछ मदद जरूर कर पाएंगे जी हकेम साब जब बात आती है इसकिन की तो हर एक इंसान चाहता है चाहे वो मेल हो फीमेल हो कि उसकी तुच्छा क्या है बड़ी खुबसूरत लगे और उ क्यूं हो जाती है और इसका ट्रीटमेंट क्या बहुत लंबा होता है कि मरीज ठक जाता है है वाके इसका इलाज दुनिया में चाहिए सबसे लंबा इसकी का इलाज है कि कुछ तो यह होता है कि आत्मी कोई भी रोग हो कुई दवा खाय ठीक हो जाए इसमें वह रोग के लोगों की नजर देखनी पड़ती है जो जी अच्छी नजर से लोग उसे नहीं देखते जिसके सफ़ेदा हो बलकुल हलाके इस यह कोई छुआ छुट की विवारी नहीं है लेकिन पता नहीं कि उस समाज में उससे लोग परहस करते हैं तो एक यह तकलीफ नहीं जाती है लोग तो ईसे नहीं होते हैं लेकिन फिर भी कुछ लोग ऐतियाद करते हैं और उससे मरीज को बहुत तकलीफ पहुंचती है और इसका भी इलाज है लेकिन बहुत लंबा है हम भी शर्माने लगते हैं दवा बता बता कर और मरीज भी तंग आजाता है कि कितना लंबा कि कुछ ऐसी बिंपारिया हैं जहां पर थोड़ा वक्त देना हुता है लेकिन जब आप समझ लेते हैं कि नुस्पी जो shirt बताते हैं हकीम साथ वो कितने कीमती होते हैं कितने असरदायक होते हैं तो आप खुद पे भी भरोसा दुबारा से कर पाते हैं क्योंकि हम ये देखते हैं कितने सारे पेशंट ऐसे होते हैं जो घर के किसी कोने में या तो रोते रहते हैं या पर तकलीफ उन्हें इतनी ज़ादा होती है देर से ही सही लेकिन आप लोग ठीक हो सकते हैं कारक्रम लाइव है लाइव आप लोग हकीम साहब से रोग सम्मंदी कोई भी प्रेश्म करना चाहते हैं तो फोन उठाइए नमर्स पे कॉल कीजे जो आपके सामने आपकी टीवी स्कुरिंस पे बात अगले कॉलर से स्वागत है हाँ हम क्या नाम है नमस्टाइब मैं हम परतीमा है जी प्रतीमा बताए यह हमसे हमारे हमारे दो सवाल है एक मेरी बेटी के लिए और एक मेरे बक्षकेक के लिए तो डॉक्टर साहब मेरी बेटी है जो नाइन्थ में पढ़ती है उम लगभग 15 साल है लेकिन दूसरे या तुसरे बेंच पर भैस्ती है तो उसे ब्लैक बोड थोड़ा सा मने देखने में पर सालिंग होता है तो डॉक्टर साहब इसके लिए मुझे कुछ उपाय बत है और दूसरे मेरे मेरा बच्चा है जो अस्वा से प्यूरित है जाथी बच्चा से ही लेकिन आप आपका जो दवा है माजुनार के रूदे रहे हैं लेकिन कल कभी पेड़ दर्द की सिकायत करता है तो मुझे सलाह दें हाँ माजुनार के पांच-छे महीने लगा तार दे बच्चे को और खटी चीज़े और बजार में जो ये सब मिलता है ना वैफर्स वगएरा ये वो सब मत दिया करें खटी ठंडी चीज़े उसकी कुछ दिन के लिए जब तक इलाज चले पांच-छे महीने इसका इलाज चलता तो इसको दिया करें और वक्ती तोर पर कोई भी बच्चे को तो फाइदा होना मुमकिन है अब ये बच्ची है देखिए इस बच्ची को फिलहाल गाजरे चल रही है एक किलास गाजर का जूस रोज पिलाएं और उसमें आदा ग्राम गौन मौरिंगा सफेद डाल दे असली वाला गौन मौरिंगा सफेद असली वो बस एक बारी एक दिन में पिलाना है अदा ग्राम गौन मौरिंगा सफेद और ये जब तक पिलाएं जब तक गाजर चलती रहा है यह अभी तो काफी दिन चलेगी अगर गाजर खतम हो जाए मौसम खतम हो जाए सीजन खतम हो जाए तो दो तीन चमच सौफ का पानी उबाल ले करें यह आप उन्हें लगातार इलाज करें चैसात महीने तक तो बच्ची को फाइदा मुम्किन है बिहार से हैं नेहा जी स्वागत हैं आपका हाँ है अप ठीक से बताएए पेट में तकलीफ होती है कबसे तकलीफ है 5-4 महीना से मेरा पेट में बार दर्ट पर दर्टर को दिकाया है किया वजान बताया है डॉक्तर ने हाँ अ कि क्या भत आया है डर्द बहुत रहता है नहीं खाने पाते हैं फुदा फुला डाता है ने बटा यह बताएए डौक्टर ने क्या क्या रोक बताया आपको। नाजबर नाजबर प्प्रिया प्चेधा ने क्या को डिकत बताई बताई थीक that थीक है लेखी है बड़ी परिशानी होती है कभी-कभी समझने के लिए लेकिन बात समझ में आगई दे इब एक आता है अग सिर्का सिर्का अलवीरा अब विरा का सिर्का ये खरीद लें आप और ती चमज चोटी चाय के चमज इसे कहते है न टी स्पून एक गिलाश में डाले पानी में और एक चुट्की में जितना खाने का सोड़ा आए उसमें मिक्स कर दें खुब मिला दें चब मस्से और ये पी लिया करें दिन में एक बार बस आपको फाइदा होना मुम्किन है जी लखनाओ से हैं विजय स्वागत है आपका हाँ हलो मैं नमस्कार नमस्कार अरे मैं हकीम राथ से बात करनी थी जी जी कर दिखताः डिकतार हमारे जो है इसके में दिखत रहती है पूरे सरीर में जो है कितने से है लाल dal हो जाती है हो हलकी Soil No DKा जा difference इस प्रकास चीपकर के उचटेंपास ति हो इसप्रकास ओखी बहुत होती है । परश रैच जैसरे बन जाते हैं ओर आपकी आयू बियु है चार वर्स लमसम हो गया तीन से चार वर्स चार वर्स ये जिक्कत है जो चलिए फिर बेफिकर हो जाईए मैं आपको एक नसका बता रहा हूँ बहुत आसान है लेकिन आप समझने कैसे है एक आता है नमक जैतून याद रखें नमक जैतून अज़री देखने में तो बिलकुल वैसा ही नमक सा होता है जैसे आपके किचन के डबे में एक महिला नमक भरके रख लेती है वैसा ही दिखता है लेकिन इसे खाओ तो नमकी नहीं होता ये इसकी पैचान बता रहा हूँ लेकिन देखने में बिलकुल नमक जैसा हलका सा कड़वापन या हलका सा खारापन होता ह यह आप खरीद ले, 100-100 ग्राम भी खरीद लिया तो काफी होना चाहिए आपकी पूरी बिमारी के लिए अब इसकी एक चुटकी या दो चुटकी, ये चुटकी है ना, ये एक चुटकी या दो चुटकी एक गिलास पानी में मिला दे, आराम से मिल भी जाता है और ये पीलिया करें दिन में एक बार या दो बार और ये शुरू करें ये धीरे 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 आपकी स्किन अलर्जी हो, दाने हो, महासे हो, चकते हो, स्क्रेच हो बहुत सारे फाइदों में करता है यह बलीवर को भी अच्छा करता है यह किडनी को भी अच्छा करता है यह अप लीजे और फाइदा उठाईए जी